Hello student and hello everyone, मैं Prashant Kanoje, assistant professor zoology, government Nagarik Kalyan Mahavidyalaya Nandini Nagar Ahiwara, Durg, Chhattisgarh से। आज का हमारा टॉपिक है Comprative Anatomy Of Vertebrates Fore limbs. इसको मैंने लिया है B.Sc सेकेंड ईयर के Paper फर्स्ट के Unit- 2 से। आज हम कंपैरेटिव एनाटॉमी में वर्टिब्रेट्स के फोर लिम्स की स्टडी करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि स्केलेटन क्या होता है। वर्टिब्रेट्स एनिमल में स्केलेटन का अधिकांश भाग शरीर के अंदर पाया जाता है, जिसे एंडोस्केलेटन कहा जाता है। इसकी जो ओरिजिन है वो मेसेनकाइम की कोशिकाओं से हुआ और सबसे पहले शरीर के स्केलेटन का अधिकांश भाग कार्टिलेज के रूप में विकसित होता है। उसके पश्चात अनेक क्रमिक परिवर्तनों के द्वारा बोन्स का निर्माण होता है, बोन्स का डेवलपमेंट होता है। इस प्रकार की जो बोन्स को कार्टिलेजिनियस रिप्लेसिंग बोन कहते हैं। और जो स्केलेटन होता है वो निम्न प्रकार का पाया जाता है, एक्सोस्केलेटन या एपिडर्मल स्केलेटन। ये स्केलेटन स्किन की एपिडर्मिस की कार्नियल लेयर से निर्मित होती है, जो कठोर कंकाल होता है, सामान्यतः शरीर के बाहरी भाग में पाया जाता है, जैसे नाखून है, बर्ड्स में फीदर्स है, बीक है, ये जो है खूर है, सींग है, ये जो एक्सोस्केलेटन का एग्जाम्पल है। दूसरा होता है डर्मिस, डर्मल बोनी स्केलेटन। यह स्केलेटन स्किन की डर्मिस से निर्मित होता है। यह कंकाल अनेक कशेरुक प्राणियों के शरीर पर त्वचा में पाया जाता है। और जैसे स्केल्स है, प्लेकॉइड, गैनॉइड, फिश के जो स्केल्स हैं, फिन रेज हैं, ये डर्मल बोनी स्केलेटन के एग्जाम्पल हैं। और उसके बाद होता है एंडोस्केलेटन। यह स्केलेटन वर्टिब्रेट्स प्राणियों में मेसेनकाइम के द्वारा निर्मित होता है और शरीर को एक सुनिश्चित आकार प्रदान करता है। वर्टिब्रेट्स प्राणियों में पूर्णतः यह कार्टिलेज बोनी का होता है। तो यहाँ पर हम स्केलेटन का जो डेफिनेशन ले रहे हैं, यदि आप स्केलेटन की इस डेफिनेशन को अच्छी तरीके से समझ गए तो इसी में इसके फंक्शन भी छुपा हुआ है। The supporting framework to maintain body shape, protection of internal organ against external hazard and to maintain characteristic topography of organ is called skeleton. तो स्केलेटन क्या है? एक शरीर के लिए आलंबन ढांचा, फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क बना रहा है, ढांचा प्रोड्यूस कर रहा है, मेंटेन बॉडी का शेप प्रदान कर रहा है, एक निश्चित आकार प्रदान करता है, एक ढांचा बनाता है, बॉडी का शेप निश्चित आकार प्रदान करता है। Protection of internal organ against external hazard, बाहरी आघातों से आंतरिक अंगों की सुरक्षा करता है, चाहे वाइटल ऑर्गन हो, नॉन वाइटल ऑर्गन हो, लेकिन वो सुरक्षा करता है। आप देखेंगे जितने भी इम्पोर्टेंट ऑर्गन हैं वो सब स्केलेटन के अंदर ही हैं। हार्ट है, लीवर है, किडनी है, लंग्स हैं, ये सब एक पिंजरे के रूप में अंदर सुरक्षित हैं। और मेंटेन करेक्टरिस्टिक टोपोग्राफी, ये बॉडी के लिए एक टोपोग्राफी मेंटेन करता है, इसको क्या कहते हैं? स्केलेटन कहते हैं। तो इस प्रकार से इसमें कार्य भी छुपे हुए हैं और स्केलेटन का ये डेफिनेशन है। इसके अलावा इम्पोर्टेंट कार्य स्केलेटन का और है, जो कान में जो स्मॉल बोन्स पाई जाती है, मेलासिंकस स्टेपिस, ये सुनने में मदद करती है। और जो बोन्स में बोन मैरो पाई जाती है, ये ब्लड कार्पसल्स का निर्माण करने में सहायक होती हैं। और जो कार्टिलेज रिंग्स हैं श्वसन नलिका में पाई जाती हैं, और जो पसलियां हैं ये श्वसन क्रिया में सहायता प्रदान करती है। इस प्रकार ये स्केलेटन इम्पॉर्टेंट है बॉडी को चलाने के लिए। नेक्स्ट पार्ट आता है skeleton system is broadly divided into two groups. एक होता है एक्सियल स्केलेटन, दूसरा होता है एपेंडिकुलर स्केलेटन। एक्सियल स्केलेटन क्या होता है? Axial skeleton lie in the long axis and it include skull, vertebral column, ribs and sternum. तो जो कंकाल है, जो स्केलेटन है, और चूंकि अंदर पाया जा रहा है, इसको हम बोलते हैं एंडोस्केलेटन। तो जो एंडोस्केलेटन है वो दो भागों में बटा है, axial skeleton, appendicular skeleton. Axial skeleton जो होता है लंबा होता है, लॉन्ग एक्सिस में पाया जाता है ऐसे, और इसमें स्कल, वर्टिब्रल कॉलम, रिब्स और स्टर्नम पाए जाते हैं। जबकि जो अपेंडिकुलर स्केलेटन होता है ये ट्रांसवर्स होता है और इसमें क्या पाए जाते हैं? गर्डल्स और लिम्स पाए जाते हैं, गर्डल्स और लिम्स पाए जाते हैं। और आज हम जो फोर लिम्स ऑफ वर्टिब्रेट्स की स्टडी करेंगे उसमें उदाहरण के लिए चार वर्टिब्रेट्स की फोर लिम्ब स्टडी करेंगे।
एम्फीबियम में फ्रॉग की फोर लिम्ब स्टडी करेंगे, रेप्टिलिया में कैलोटिस की फोर लिम्ब स्टडी करेंगे, बर्ड्स में पिजन की फोर लिम्स स्टडी करेंगे और मैमल्स में रैबिट की फोर लिम्ब स्टडी करेंगे। देखिए comparison of fore limb start करते हैं। The fore limb of vertebrate are the typical pentadactyl limb types. ये होता है पेंटाडेक्टाइल टाइप्स ऑफ लिम्स होते हैं fore limbs. They are built on the same fundamental plan but they are variously modified in different vertebrate to suit the mode of life. जीवन के हिसाब से जो प्राणी जिस इन्वायरमेंट में रहता है उस हिसाब से अपने आप को ढाल लेता है, तो उसके शरीर के अंग भी उसी अनुसार काम करते हैं। लेकिन जो फंडामेंटल जो प्लान है, जो फंडामेंटल जो प्लान है फोर लिम्स का, वो सेम है, लेकिन मॉडिफिकेशन लाइफ के हिसाब से उनमें कार्य डिफरेंट डिफरेंट पाए जाते हैं। They form a homologous organ. ये जो फोर लिम्स किसका बना होता है? होमोलॉगस ऑर्गन का बना होता है। तो इस फोर लिम्स में कौन-कौन से एलिमेंट्स पाए जाते हैं ये हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। देखिए टिपिकल फोर लिम्स, सबसे पहले स्टडी करते हैं एक टिपिकल फोर लिम्स का। इसको अगर आपने समझ लिया तो फिर चारों की हम फोर लिम्स इजीली अपन एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पर रटने वाला कोई काम नहीं है, सिर्फ समझना है, डायग्राम को समझना है और एक्सप्लेन करना है। टिपिकल फोर लिम्ब क्या होता है? इसमें जो कि तीन सेगमेंट्स पाए जाते हैं। पहले भाग को बोलते हैं फर्स्ट सेगमेंट्स अपर आर्म। यहाँ पर देखिए ये है फर्स्ट सेगमेंट्स अपर आर्म, इसको क्या कह रहे हैं? First segments upper arm. दूसरा होता है सेकंड सेगमेंट फोर आर्म, यहाँ से यहाँ तक सेकंड सेगमेंट फोर आर्म्स। और तीसरा सेगमेंट होता है मेनस, जिसमें दो पार्ट पाए जाते हैं, एक रिस्ट का और दूसरा फिंगर और डिजिट्स का। तो यहाँ से जो स्टार्ट होता है यहाँ तक का जो पार्ट है वो कहलाता है मेनस, और यहाँ से यहाँ तक का जो भाग है ये कहलाता है रिस्ट का पोर्शन, और यहाँ से यहाँ तक का जो भाग है ये कहलाता है फिंगर का पोर्शन। अब देखिए फर्स्ट सेगमेंट में क्या पाया जा रहा है? अपर आर्म में एक बोन्स पाई जाती है, इसको कहते हैं ह्यूमरस। सेकंड सेगमेंट में क्या पाया जा रहा है, जिसको फोर आर्म्स कहते हैं, इसमें दो बोन्स पाई जाती है, रेडियस और अल्ना।
थर्ड सेगमेंट में दो भाग है। पहला भाग है रिस्ट। रिस्ट के पोर्शन में क्या पाया जा रहा है? Proximal row, central area, carpal area. और इसको हम कॉमन एक साथ जब बोलते हैं तो उसको हम कहते हैं कार्पल्स। इसको क्या कहते हैं? कार्पल्स। और सेकंड जो पार्ट है फिंगर, उसमें पाया जाता है मेटाकार्पल्स और फेलेंजेस। ये मेटाकार्पल्स और ये फेलेंजेस। तो रिस्ट का जो भाग है वो दो भागों में डिवाइडेड है, कार्पल्स और मेटाकार्पल्स और फेलेंजेस। तो इस प्रकार ये जो टिपिकल फोर लिम्स की बोन्स है जिसको हमने समझा। अब कंपैरेटिव एनाटॉमी लेते हैं वर्टिब्रेट्स में। देखिए, सबसे पहले fore limbs are found amphibians, reptile, birds and mammals. यहाँ पर हमने चार की फोर लिम्स की डायग्राम बनाया गया है। They are pentadactyl, they are homologous organ. ये सभी होमोलॉगस ऑर्गन हैं, एक बराबर से हैं। सभी में देखिए आप ह्यूमरस है, रेडियस अल्ना है, यहाँ पर ह्यूमरस है, रेडियस अल्ना है, यहाँ पर भी ह्यूमरस है, रेडियस अल्ना है, यहाँ पर भी ह्यूमरस है, रेडियस अल्ना है। ठीक है, ये फ्रॉग की बोन्स है, ये कैलोटिस की बोन्स है, रेप्टाइल्स की बोन्स है, ये बर्ड्स की है, ये मैमल्स की है। तो जो मेन फंडामेंटल स्ट्रक्चर कैसा है, टिपिकल जो फोर लिम्स है जिसको हमने अभी पिछले स्लाइड में पढ़ा, तो fore arms, upper arms, fore arms, wrist, carpals, metacarpals, ये जो पाग है ये चारों में सेम एक बराबर दिखाई जा रही है, इसको बोलते हैं homologous organ. They have the same structure but they do different function. Structure बिल्कुल सेम है चारों का। इन चारों का, इन चारों का जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हो ये बिल्कुल सेम है, लेकिन इनका फंक्शन जो है डिफरेंट है, अलग-अलग फंक्शन है। क्या फंक्शन है? The fore limb of frog is use for hopping. इसका क्या है काम? होपिंग के लिए यूज किया जाता है। रेप्टाइल यूज फॉर क्रॉलिंग, यहाँ पर घिस के चलते क्रॉलिंग करते हैं रेप्टाइल्स। बर्ड्स जो है उड़ने में मदद करते हैं, they are flying.
बर्ड्स क्या करते हैं? फ्लाइंग करते हैं। और इन मैमल्स, ये मैमल्स में रैबिट है, यदि हम हॉर्स की बात करें तो वो फोर लिम्ब से रनिंग करता है। व्हेल्स जो है फोर लिम्ब से स्विमिंग करती है। बैट जो है वो फ्लाइंग करती है। और जो मैन है वो नॉन लोकोमोटरी फंक्शन करते हैं इस फोर लिम्ब से। In all vertebrate fore limbs made up of three segments. और तीनों सभी वर्टिब्रेट्स में जो फोर लिम्स है तीन सेगमेंट्स का बना होता है, upper arm, fore arm, hand. और जो हैंड जो होता है वो कितने भाग में बटा होता है? रिस्ट और फिंगर्स में, जैसे कि हमने टिपिकल फोर लिम्स में देखा। इस प्रकार ये इंपॉर्टेंट पार्ट था। Then comparative क्या हो सकता है, क्या कंपैरेटिव इसमें दिखाई दे रहा है, तुलनात्मक अध्ययन क्या है। In all animals upper arm is supported by a single bone, the humerus. सभी एनिमल में, यहाँ देखिए फ्रॉग में ये बोन्स है, इसको कहते हैं ह्यूमरस, ये ह्यूमरस बोन्स है। रेप्टाइल में कहाँ पर है? ये है ह्यूमरस। बर्ड्स में कहाँ पर है? ये ह्यूमरस। डायग्राम में आप देखते जाइए। मैमल्स में कहाँ पर है? ये ह्यूमरस। तो all animal upper arm is supported by a single bone, the humerus. तो अपर आर्म किसका बना है? ह्यूमरस का बना है। The forearm is supported by two bones, namely radius and ulna. The कौन सा? फोर आर्म, सेकेंड पार्ट में आ रहे हैं अपन। फोर आर्म्स किसका बना हुआ है? जो इसको सेकंड सेगमेंट्स कहते हैं, वो रेडियस और अल्ना दो बोन्स की बनी होती है। सभी जगह आप देखेंगे, ये है रेडियस, ये अल्ना, यहाँ पर भी ये रेडियस और अल्ना रेप्टाइल्स के केस में, ये मैमल्स के केस में, ये बर्ड्स के केस में। तो रेडियस और अल्ना सब जगह पाए जाते हैं। अब उनमें डिफरेंस क्या आ जाता है? In amphibia the two bones are fuse to form radio ulna. देखिए ये रेडियो और अल्ना, यहाँ पे क्या लिखा है? रेडियो अल्ना। एम्फीबिया के केस में क्या बन गया? ये दोनों बोन्स फ्यूज होकर बना रही है रेडियो अल्ना। रेप्टाइल्स के केस में और बर्ड्स के केस में एक वाइड गैप पाया जाता है रेडियस और अल्ना के बीच में। ये रेप्टाइल्स है, ये बर्ड्स है, दोनों के बीच में आप देखेंगे यहाँ पर गैप है। ये रेडियस है, ये अल्ना है, ये बर्ड्स का केस है, रेडियस है, ये अल्ना है, बीच में ये गैप है।
इस ये करेक्टरिस्टिक फीचर है बर्ड्स और रेप्टाइल्स का कि रेडियस अल्ना के बीच में एक वाइड गैप पाया जाता है, जबकि मैमल में टू रिमेन क्लोजर क्या होता है, दोनों बोन्स रेडियस और अल्ना जो एक दूसरे से पास में क्लोज रहती है, पास में ये एक दूसरे से क्लोज रहती। ये भाग होता है सेकंड सेगमेंट फोर आर्म्स का। अब लेते हैं रिस्ट का portion. The wrist is made up of carpals, जो कि हम दिखाई दे रहे हैं कहाँ पर, कार्पल्स और मेटाकार्पल्स रिस्ट का भाग होता है, जिसमें कि आप देख रहे होंगे बर्ड्स, ये फ्रॉग के केस में सबसे पहले लेते हैं, इसमें पाई जाती है छः कार्पल्स। यहाँ पर देखिए छः कार्पल्स पाई जा रही है, ये कार्पल्स का एरिया ये है, यहाँ पर छः कार्पल्स पाई जाती है, जबकि रेप्टाइल्स के केस में आठ कार्पल्स यहाँ पाई जाती है और बर्ड्स के केस में तीन कार्पल्स यहाँ पाई जाती है, जबकि मैमल्स के केस में आठ कार्पल्स यहाँ पर पाई जाती है। इस प्रकार ये रिस्ट का भाग बनाती है और इनके सबके नाम अलग-अलग पाए जाते हैं। इसी प्रकार जो पाम होता है उसको कहते हैं मेटाकार्पल्स। फ्रॉग, फ्रॉग, कैलोटिस और मैमल्स में पांच मेटाकार्पल्स पाए जाते हैं, जबकि बर्ड्स में तीन मेटाकार्पल्स पाए जाते हैं। First metacarpals, seta, second metacarpals and third metacarpals. तो जो मेटाकार्पल्स हैं फ्रॉग और कैलोटिस और मैमल्स के केस में पाँच पाँच पाए जाते हैं, जबकि बर्ड्स के केस में तीन पाए जाते हैं। बर्ड्स में एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट पाया जाता है, जो कि distal carpals are fuse with metacarpals to form carpometacarpus. ये कार्पोमेटाकार्पस ये इम्पॉर्टेंट बोन्स है जो सिर्फ बर्ड्स का मेन करेक्टरिस्टिक फीचर होता है, ये और किसी एनिमल में नहीं पाया जाता। इसके अलावा जब डिजिट की हम बात करते हैं, फिंगर्स की हम बात करते हैं, तो the frog में जो एम्फीबिया के केस में फोर डिजिट्स पाए जाते हैं, ये देखिए चार डिजिट्स पाए जा रहे हैं।
जबकि रेप्टाइल्स के केस में जब आप देखेंगे, रेप्टाइल्स और मैमल्स के केस में पाँच डिजिट पाए जा रहे हैं। ये देखिए, रेप्टाइल्स के डायग्राम में पाँच, मैमल्स के डायग्राम में पाँच फिंगर डिजिट्स कहा जाता है। जबकि यहाँ पर बर्ड्स के केस में तीन डिजिट्स पाए जाते हैं। बर्ड्स के केस में कितने डिजिट्स पाए जाते हैं? तीन डिजिट्स ही पाए जाते हैं। इस प्रकार हमने आज Comprative Anatomy Of Fore limbs vertebrates को डायग्राम के माध्यम से स्टडी किया और नेक्स्ट पार्ट में हम इसके वर्टिब्रेट्स के हाइंड लिम्ब को स्टडी करेंगे। Thanks for watching.